मैं बहुत परेशान हूं अपनी 20 साल पुरानी धात रोग की समस्या को लेकर, नहीं रही हिम्मत किसी लड़की से बात करने की। जैसे ही किसी लड़की के कांटेक्ट में आता हूं तभी चिपचिपा पानी निकल आता है, nightfall भी होता है, पेशाब बार बार आता है, पेशाब करने में जलन भी होती है, पेशाब के साथ साथ धात भी गिर जाता है और कुछ खाया पिया नहीं लगता, जिससे शरीर भी बहुत कमज़ोर हो चुका है। काफ़ी दवाइयाँ और नुस्खे भी इस्तेमाल करके देख लिए लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं अब हार चुका हूँ, क्या करूँ? तो हो चुके हैं आप परेशान, सब कुछ करके देख लिया लेकिन धात रोग से छुटकारा नहीं मिला। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो सिर्फ आपके लिए ही बनाई गई है ताकि इस समस्या से आप पाएं जिंदगी भर के लिए छुटकारा। शुरुआत करेंगे कि चिपचिपे पानी आने की समस्या क्यों होती है, इसके क्या क्या साइड इफेक्ट्स हैं, इस समस्या में क्या खाएं और क्या न खाएं, और सबसे ज़रूरी बात इसका इलाज कैसे करें। तो आइए बिना देर करे स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Hello friends, welcome to Ayurveda health and wealth. चिपचिपे पानी निकलने का पहला कारण हो सकता है मास्टरबेशन यानी हस्तमैथुन। बार बार हस्तमैथुन करने से लिंग में तनाव आता है और फिर अपने आप चिपचिपा पानी निकल जाता है। दूसरा है nightfall यानी स्वप्न दोष, तो बार बार nightfall होने से धातु रोग की समस्या हो सकती है। तीसरा है बार बार यौन क्रिया करना। बार बार यौन क्रिया करने से बार बार तनाव आता है और उससे चिपचिपे पानी की समस्या हो जाती है। चौथा है लड़की से फोन पर बात करना। जब आप किसी लड़की से फोन पर लंबे समय तक बात करोगे तो उससे भी बार बार तनाव आता है और फिर बार बार चिपचिपा पानी निकलता है। उससे क्या होता है कि लिंग की नसें धीरे धीरे कमज़ोर होनी शुरू हो जाती हैं, फिर लिंग पूरी तरह सिकुड़ जाता है। उससे आपके तनाव में भी फर्क पड़ सकता है। और अब आता है पांचवा रीज़न, पॉर्न मूवी देखना। तो अगर आप ऐसा ही काम करते हैं तो इन कामों को पूरी तरह बंद कर दें, क्योंकि ऐसा काम करने से शरीर को काफ़ी नुकसान होता है। तो आप अपने दिल दिमाग को पूरी तरह साफ रखें। जो बातें मैंने बताई हैं और जो बातें बताऊंगा उनका भी ध्यान रखें। तो सबसे पहली बात, आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये एक शारीरिक बीमारी है, इसका उपाय भी है, इसका उपाय है। लेकिन उससे पहले आपको वो सारी हरकतें छोड़ देनी है हो आप करते हैं, जैसे मास्टरबेशन यानी हस्तमैथुन करना, लड़कियों से फ़ोन पर बात करना और पॉर्न मूवी या वीडियो देखना, तो इन्हें हो सके तो बिल्कुल बंद ही कर दें। उससे क्या होगा कि आपका शरीर फिर से डेवलप होना शुरू होगा। लेकिन अब क्या है कि आपने और वीडियो देखी होंगी जिसमें बताया है कि अदरक खा लो, लौकी खा लो, ये समस्या ठीक हो जाएगी। अगर ऐसा होना होता तो वो तो आप वैसे ही खाने में खा लेते हो, उससे कुछ नहीं होता। तो शायद इसी वजह से आप इस वीडियो में अभी तक मेरे साथ बने हुए हो और आगे ऐसे भी बने रहना, क्योंकि कुछ टाइम के बाद आप भूल ही जाओगे कि ये परेशानी आपको पहले कभी थी या नहीं। और फ्रेंड्स, इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप अगली नॉलेजेबल और हेल्थफुल वीडियो कभी मिस न करें।
तो इसके बाद आप क्या करते हो कि आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो और वहां से कुछ टैबलेट्स ले आते हो, फिर खा लेते हो और अब वो टॉयलेट के रास्ते से बाहर आ जाती हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। और अब आप परेशान हो जाते हो कि इस दवाई को तो मैं काफ़ी टाइम से खा रहा हूँ फिर भी फ़ायदा नहीं हुआ, अब मैं क्या करूँ। तो अब समझें इस चीज़ को कि आपको यही मेंटली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है और बस आपको इससे छुटकारा पाने के बारे में सोचना है, क्योंकि मैं आपको ये बात पहले भी बता चुका हूँ कि ये सिर्फ एक शारीरिक बीमारी है, इस बीमारी का उपाय भी है। और कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिन्होंने साल दो साल से हस्तमैथुन नहीं किया, तो उन्हें मेंटली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है कि उन्हें अपना डेली रूटीन बनाने की ज़रूरत है, मॉर्निंग में एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। बाकी जो दवाई इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उसे भी आपको लेना है। और अब बात करते हैं कि ये बीमारी किन किन शक्लों में आती है। जैसे तनाव आया, चिपचिपा पानी निकला, फिर तनाव ख़त्म, अब तनाव ही नहीं आ रहा पूरे दिन में, और nightfall हो जाना, जैसे रात को सोए और सुबह देखा तो अंडरवेयर में लिक्विड डिस्चार्ज, तो अलग अलग शेप एंड फॉर्म में ये परेशानी आती है। और ये भी समझें कि फ़र्क इससे नहीं पड़ता कि आपने पंद्रह हज़ार की दवाई खाई, दस हज़ार की दवाई खाई, पाँच हज़ार की दवाई खाई, पाँच सौ की या फिर सौ रुपये की दवाई खाई, फ़र्क इससे पड़ता है कि जो दवाई आपने खाई है उस दवाई का कॉम्पोजिशन अच्छा है या नहीं। और अगर आपसे कोई कहे कि ये एक आयुर्वेदिक दवाई है, थोड़ा टाइम तो लेगी ठीक होने में, लगभग दो महीने, तीन महीने, चार महीने, तो वो बात एक हद तक ठीक है। लेकिन अगर उस दवाई का फ़र्क आपको पंद्रह दिन में नहीं दिखता है तो उस दवाई को आप पाँच साल भी खाएंगे तो भी उस दवाई का फ़र्क आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि आयुर्वेदिक दवाई का असर पंद्रह दिन में दिखना शुरू हो जाता है। तो ऐसी दवाइयों और नुस्खों से आप ठीक नहीं हो पाएंगे। और अब बात करते हैं कि खाने में क्या लें और क्या न लें। तो मसाले वाली चीज़ें बिल्कुल बंद करें, क्योंकि 80% जिनको ये परेशानी रहती है उन्हें एक और परेशानी होती है, पेट की परेशानी, जैसे हाजमा ठीक नहीं है, पेट में खट्टी डकारें आती हैं, एसिडिटी रहती है या कब्ज़ है, तो ये परेशानियां रहती है। और 20% उनमें ऐसे होते हैं जिन्हें लगता है कि उनका पेट साफ है, लेकिन ऐसा नहीं है, उन्हें भी पेट की परेशानी होती है, पर थोड़ी कम अमाउंट में होती है। और जब तक आपका पेट ठीक नहीं है, आप आयुर्वेदिक के अंदर कोई सी भी दवाई खा लें वो फ़ायदा नहीं करेगी। तो पहले हमें पेट पर काम करना होगा और परहेज आपको करना होगा गर्म चीज़ों का, जैसे मांस, अंडा, मुर्गा, मछली वगैरह वगैरह, क्योंकि नॉन वेज में डलते हैं काफ़ी मसाले। और खाने में क्या लें, आप फल, दालें और हरी सब्जियां ले सकते हैं, जैसे लौकी, भिंडी, तुरई और आलू गोभी रात में नहीं खाने हैं, दिन में खा सकते हैं। तो इसी तरह से आपका इलाज चलेगा। और अगर आपको कोई दिक्कत लग रही है तो आप मुझे Whatsapp पर मैसेज भी कर सकते हैं।
इसी के साथ दिन में दूध लेना है, रात में नहीं, क्योंकि उससे डाइजेशन में फ़र्क पड़ता है। और फल ज़रूर खाने हैं, क्योंकि इनमें भारी मात्रा में होते हैं फाइबर, मिनरल्स और विटामिन्स, जो शरीर की काफ़ी कमियों को ख़त्म करने में हेल्प करते हैं और दिल की बीमारी को कम करने, कैंसर, सूजन, खुजली और डायबिटीज़ जैसी बीमारियों में काफ़ी कारगर साबित हुए हैं। और फ्रेंड्स, बाजार की चीज़ें बंद करें जैसे बर्गर, चाउमीन, मोमोज, पिज़्ज़ा वगैरह वगैरह। और एक और बात, जब आप दवाई लें तो इसमें 30 मिनट का गैप ज़रूर रखें, सुबह भी और रात को भी। इसी के साथ शरीर में कमज़ोरी भी आती है तो उसका इलाज ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फल खाएं। और कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि कुछ जड़ी बूटियां घर पर लेकर ही इलाज करना शुरू कर देते हैं। पहले तो उनकी जड़ी बूटियां ही पूरी नहीं होती, जितनी इस बीमारी को दूर करने में चाहिए होती हैं उतनी नहीं होती। चलो माना कि वो सारी जड़ी बूटियां ले आए, लेकिन उनकी पहचान कैसे होगी कि वो असली हैं या नकली? तो इसीलिए आपको इन तरीकों से छुटकारा नहीं मिल पाता है। तो आपको चाहिए 100% ayurvedic Medicine, जो आप स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे। इस दवाई का नाम है Mulkiz. ये 100% आयुर्वेदिक है। इस दवाई का एक बॉक्स 900 का आता है जो लगभग 15 दिन चलता है, और दो बॉक्स इस दवाई के 1800 के आते हैं जो लगभग 40 दिन चलते हैं। इस दवाई का कोर्स 2 महीने का होता है। लगभग 10 दिन में आपको इस दवाई से फ़ायदा दिखना शुरू हो जाएगा। इस दवाई को ऑर्डर करने के लिए आपको अपना नाम, फ़ोन नंबर और एड्रेस पिन कोड के साथ देना होगा दिए गए Whatsapp नंबर पर। लगभग 4 से 5 दिन लगेंगे इस दवाई को आपके एड्रेस पर आने में, और कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। मतलब जब ये दवाई आएगी जब ही आपको पैसे देने हैं। मैं आपको इस दवाई के बारे में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जिन लोगों को ये धात रोग की समस्या थी, अब पूरी तरह जड़ से ख़त्म हो चुकी है। अगर वो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो पर एक कमेंट ज़रूर करें ताकि जो लोग इस वीडियो में अभी तक जुड़े हुए हैं उन्हें भी इस दवाई के बारे में पता चले कि ये किस तरह से काम करती है और कितने दिन में आपकी ये समस्या जड़ से ख़त्म हो गई। तो सबसे अच्छी बात इस दवाई की ये है कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, तो इस दवाई को लेना 100% सेफ है। और अब बात कर लेते हैं इस दवाई के इंग्रेडिएंट्स यानी जड़ी बूटियों की। तो इसमें है Sambhalu, Tukhm E Kahu, Mulethi, Behmam lal, Singada, Safed Musli, Bidarikand, Talmakhana, Sakakul Mishri, Satawar, Tukhm E rihan, Gokru, Gond keekar, Lajwanti, Ashwagandha, Tesu k फूल, बीज बंद, पीपल मग, वंश लोचन, कमरकस, गोंद कतीरा, दालचीनी, वांग भस्म और लोह भस्म जैसी जड़ी बूटियां हैं। और फ्रेंड्स, एक ज़रूर की बात, जब आप दवाई लें तो इसमें गैप नहीं करें, क्योंकि अगर आप एक महीने इस दवाई को खाने के बाद कहें अब इसे बंद कर देता हूं तो ऐसा नहीं है। ये दवाई आपको 2 महीने लेनी ही है।
क्योंकि आप नहीं चाहते होंगे कि ये समस्या भविष्य में कभी वापस आए। तो इसीलिए इस दवाई का कोर्स दो महीने का है और दवाई पूरे एक महीने की ज़रूर लें, क्योंकि क्या होता है कि कभी-कभी दवाई को आपके पास आने में टाइम लग जाता है और इस दवाई को खाने का तरीका आपको इसके पैकेट में ही मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका शुक्रिया। आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.